हेलो दोस्तों आप सुभी का स्वागत है जी आई जी वसीम चैनल मैंने किस आज की सुड़ा हम लावा ब्लेज प्रो 5G का टेस्ट करेंगे कि इस बहुत ही कम माल के प्राइस पर यह देखने को मिल रहा है एंड बहुत ही अच्छा डिवाइस है मैं आपको आगए डिटेल में हम बताता हूं साथ ही कि इस वीडियो में हम वन आउर फिरिफायर मैक्स का टेस्ट करेंगे स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी करेंगे और बैटरी डरेंट टेस्ट हीटिंग टेस्ट भी करने वाल है तो देखते रहें यह वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर डिख सकते हैं 30 के अप्रोक्स है अब दोस्ति हम फिरिफायर मैक्स में अंटर होच चुके हैं सेटिंग में लगे चलकर दिखा दूशा यहां पे दैख सकते हैं एक बस कर 45 मिन्ट हो रहा है और बैटरी परसेंटेज देख सकते हैं 33 पे हैं तो देखेंगे आफटर प्लेई एंड यहां पर पर्फॉर्मेंस के आगे बात करते हैं बाकी और एस्पेक्स की बात कर ले जाए तो 120 हर्ट का LCD डिस्प्ले देखने को मिल जाता है परफॉर्मेंस पे घ्रंडी परियाइउ करके बात कले देखने देखने सिस्थत्रेक्स की और यहां को परफॉर्मेंस की बात कि चाहिक सबसे बहले हम अहले आपको देदेगा मतलब 50FS का प्रॉक्स प्रॉइड करेता है कोई लेग वैग जीटार्स बिल्कुली देखने को नहीं मिले एंड यहां मैंने बहुत देर तक प्ले किया वैसे स्क्रीन रिकाउडिंग करके भी प्ले करेंगे तो वहां पर बताएंगे कैसा एक्सप्रेइंस र जाता है एंड मैं हर बार बोलता हूं कि ब्रैंड कैसे अप्टिमाइज करेगा किस फोन को वही जानता है क्योंकि अच्छा प्रोसेसर के साथ में भी अच्छा परफॉर्मेंस कितने सारे ऐसे फोन है जो नहीं प्रोवाइड कर पाते हैं जैसे कि रियल्मी का नार्जो 50 था दोई डिपेंड करता है कौन सा ब्रैंड कैसे अप्टिमाइज करता है तो यहां पर बहुत अच्छा अप्टिमाइज कि लावा वाले एंड इनका सफ्टर काफी क्लीन भी है तो यह एक अड़ान्टेज हो जाता है लावा का फोन लेने का एंड क्लिरली मैं यह फोन रिकॉ वैल्यू एड करता है केमरा इसका एवरेज आपको देखने को मिलेगा इसके लावा कि यहां पर अधर एस्पेक्स बहुत ही सही है बाकि भीजिया माई के टेस्ट हमने सेकेंड चैनल पर करते है अपने वासू गेमिंग जो चैनल है उस पर हमने कर दिया तो वह वीडियो ज से यह बाकि की से यहां पर गेम प्ले देखिए फिर स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर प्ले करते हैं फिर बाताते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर कैसा एक्सप्रियेंस रहा यहां फिर स्क्रीन रिकॉर्डिंग व्तर्डिंग स्क्रीन करते हैं जो जगर। कि अब यहां प्ले कर रहे हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में अब इस एक चीज मैंने नोटिस कि इस पर रिकॉर्डिंग तो इसली देखने को मिल जाता है बट्टे कि यहां पर क्वेस्टमाइज करने का कोई अप्सन देखने को नहीं मिलता है बस यही एक ऑप्सन देखने को मिलता है कि आपको माइक्रोफोन का साउंड रिकॉर्ड करना चाहते हैं या नहीं इसके अलावा कि यहां पर कोई मतलब जैसे मेन्यू होता है ना देर तक प्रेस की जो टॉगल देखने को मिलता है उपर की तरफ कंट्रॉल सेटिंग में जाई नहीं रहा एंड सेटिंग में कोई भी स्कीन रिकॉर्डिंग वाला ऑप्सन देखने को नहीं मिला जहां से कुस्टमाइज कर सके तो यह एक चीज मुझे दिक्कत लगी इसी वएसा देख सकते हैं कि हम गेमिंग कर रहे हैं जहां पर भी टच कर रहें व पर यह रिकॉर्ड कर रहा है तो इस वाई से आप देखेंगा क्वालिटी बहुत ही सही प्रवाइड करता है बट इस यह प्रोसेसर में उतना दम नहीं है कि यह टेने टीपी को जिल सके जिसके वैसे कि यहां पर मैं करेंगा कि उतना स्मूद गेम प्ले नहीं हुआ जितना कि ऐसे बिदाउट रिकॉर्डिंग हो रहा था बैसिकली तो यह एक दिक्कर लगी अगर यह मतलब सेटिंग में मिल जाए रिकॉर्डिंग वाला तो फिर और भी अच्छा रिकॉर्ड कर पाएगा थोड़ा सा लो सेटिंग पर पावर्फूर प्रोसेसर पर आप कर रहा है तो यहां पर काफी अच्छा थोड़ा सा गेंपले देखिए एंड वीडियो को जरूर से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और फिर आपको आखिर में बताते हैं कितना बैटी एंड हीट कैसा रहा कितना है पर स्वाइप कि अ कर वाद प়न लाहरे जिन औरिए मुर्ण कार अाचित जुब एंग इन्हों कर दो टेर वह लेंग पुर सुआ अak पुर सुना असला पुरmental पुर सुना टप organic इस एब अと इस ऴुरिष näग सब्सक्राइब करने के बाद भी बहुत यह स्मूथ यह फोन परफॉर्म करता है कोई भी जीटर नहीं करता है यूए में बाखी यहां पर देख सकते हैं 13 पर आच चुका है तो कुछ 20 परसेंट का प्रॉक्स डिक्रीज किया है एंड किस यहां पर देख सकते हैं टेंपरेचर 40 है तो कोई भी हीटिंग इसू भी देखने को नहीं मिलता है तो ओवरल बहुत ही सही है मतलब टेंपरेचर भी मैनेज कर लेता है एंड बैटिर एंड का कोई इसू नहीं है रिकोर्डिंग भी हमने टेस्ट कर लिया वह भी किस काफी अच्छा परफॉर्म करता है एंड सॉफ्ट्वर तो बहुत ही स्मूथ फील होता है तो क्लियर यह फोन आप बाइक कर सकते हैं तो दोस्त फिलाल वड़ों में इतना ही जरूर से वीडियो को लाइक कीजिए चैनल वीडियो में